या जब भी मेरे पास पैसे जमा होते हैं या फिर मेरे अपनी सेविंग्स होती हैं तो मैं दो चीज़े करता हूँ या तो मैं अपनी जीन्स की शॉपिंग करता हूँ या तो मैं अपनी शूज की शॉपिंग करता हूँ तो अभी इस बार मेरे पास जादा सेविंग जामा हो गई थी तो मैं ये शूज लेकर आया जिसका आपको टैटल दिख रहा होगा तो विदाउट बेस्टिक एनी टाइम लाइट स्टार्ट द वीडियो असलाहो लीकों एवरी बड़ी दिसे वेब आदिल सितिके और वेलकम बैक टो नदर व्लॉग सर आज के व्लॉग में हम अन्बॉक्सिंग करने वाले हैं अपने नाइक एर जूम की जो के हम आपको दिखाएंगे कि ये जूता बागे जूता जे किस तरह मुक्तलिफ है सो आई आई एसके अन्बोक्सिंग कर दें सो अब हमें स्टार्ट करने वाले हैं इसके अन्बॉक्सिंग और ये है बॉक्स जैसा कि आपको दिख रहा होगा इसके बाद इसकी चुरूरी होती है थैकिंग को अगर हम हटाते है तो ये है वो चीज जिसकी मैं बाग इस लुपेट देंग अगर हम चुरूर की बात करते है तो एक अच्छे चुरूर की पैचांग उसकी फिनिशिंग से होती है कि अंदर उसको किस तरह फिनिश किया गया है सैकिन उसका हम बॉटम देखते हैं कि ये जादा चलेगा नी चलेगा जो कि आपको काफली वाइडली दिख रहा है किसका बॉटम बहुत मस्पूत है कि इसकी हम कंडिशन देखते हैं कि ये वाटर में चल जाएगा या पर ज्यादा हाट जगा पे चल जाएगा तो अगर हम यह देखें फूरी प्लास्टिक के तरह ये मोड़ भी सकता है तो इस जूते के लिए मैंने बहुत स्ट्रगल करिए डू कैसे मिल गया मुझे क्योंकि यह क्यों था सेवेंटी डॉलर का है और नाइकी के अगर हम कपोजिंग करते हैं तो यह नाइकी के स्टिकर लगा हुए तरह आपको दिख रहा होगा रोज गोल्ड नहीं क्यलाता है यह थोड़ा पीच के उसमें आता है रोज गोल्ड थोड़ तुम्हें पर एक चोईस है कि अगर मैं चेंज करना चाहूं तो यहां पर वाइट स्टिक भी आ सकती है यह थी मेरी आज की वीडियो उमीद है कि आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी अगर मेरे चैनल पर हो तो सब्सक्राइब कर देना बागी वीडियो भी देखना तुम्हें मिलते हैं पर नेक्स वीडियो में अपना बहता रखाय रखना अल्ला खापिए